नमस्कार, NMF News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। जिस बात का डर था वही हुआ, मतलब जिस बात का डर आम आदमी पार्टी को था वही हुआ। कोर्ट में आज हियरिंग हुई, एक तरफ अरविंद Kejriwal के तीन वकीलों ने अपनी दलीलें रखी, दूसरी तरफ ईडी ने अपनी दलीलें रखी। ईडी ने अपनी दलीलों में कहा कि जो सरगना है इस शराब घोटाले के, शराब जो नई शराब नीति बनाई गई थी उसमें जो घोटाला हुआ है ईडी के मुताबिक, उसके जो सरगना है वो Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal ही हैं। और दूसरी तरफ अरविंद Kejriwal की तरफ से पेश हुए थे वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी। उन्होंने तमाम दलीलें दी कि अरविंद Kejriwal को गिरफ्तार नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन अब जब कोर्ट का अब देर रात फैसला आया है तो कोर्ट ने, पीएमएलए कोर्ट ने कहा है कि अरविंद Kejriwal को छह दिन की ईडी की रिमांड दे दी गई है। मतलब अब ईडी के शिकंजे में रहेंगे अरविंद Kejriwal पूरे छह दिन तक, और ईडी अब इस दौरान उनसे तमाम सवाल जवाब करेगी। सैकड़ों सवालों की, ईडी सूत्रों के हवाले से ऐसी खबर है कि सैकड़ों सवालों की लिस्ट जो है ईडी के पास है, जिसके बारे जिससे जिसके सवाल जवाब लिए जाएंगे अरविंद Kejriwal से। क्या वो सवाल हैं वो ज्यादातर लोगों को पता है। उसमें ये जो पूरा साउथ लॉबी से जो 100 करोड़ रुपए का रिश्वत आया है और उस रिश्वत में से 45 करोड़ रुपए जो गोवा के चुनाव में खर्च किए गए, उसके बाद जो है तमाम तरह की चीजें ईडी ने कोर्ट के सामने रखी, उसी को आधार मानते हुए पीएमएलए कोर्ट ने अरविंद Kejriwal को 6 दिन की ईडी की रिमांड में भेज दिया है। अब कहा ऐसा जा रहा है कि जब ईडी का डंडा अरविंद Kejriwal पर चलेगा तब अरविंद Kejriwal वो सारे राज उगलते हुए नजर आएंगे जो राज अरविंद Kejriwal के भीतर दफन थे। आपको बता दूं, कल तकरीबन सवा सात बजे, 21 मार्च को तकरीबन सवा सात बजे ईडी की टीम अपने लाव लश्कर के साथ पहुंचती है अरविंद Kejriwal के घर पर। वहां जाते ही वो दसवां समन लेकर जाती है और साथ में लेकर जाती है एक सर्च वारंट। उस सर्च वारंट के आधार पर अरविंद Kejriwal के घर की तलाशी ली जाती है, दो घंटे तक तलाशी ली जाती है और तकरीबन एक घंटे से ज्यादा अरविंद Kejriwal से पूछताछ भी की जाती है। और जो पूछताछ की गई, जो सवाल अरविंद Kejriwal से पूछे गए थे, उन सवालों का अरविंद Kejriwal सही तरीके से जवाब नहीं दे पाए। उन सवालों पर गोल मोल जो है वो जवाब देते नजर आए और उसी के आधार पर देर रात अरविंद Kejriwal की गिरफ्तारी कर ली गई और तकरीबन रात को एक से डेढ़ बजे के बीच ईडी की टीम ईडी दफ्तर में लेकर अरविंद Kejriwal को पहुंची। वहां डॉक्टरों की टीम पहले से ही मौजूद थी जिसने अरविंद Kejriwal का मेडिकल किया और उसके बाद अरविंद Kejriwal की सारी रात ईडी के लॉकअप में गुजरी है। उसके बाद सुबह रात की एक और घटना आपको बता दूं कि रात जिस वक्त ईडी की टीम अरविंद Kejriwal के घर पर थी, उस उस दौरान ही अरविंद Kejriwal की जो लीगल टीम है उसमें बेहद ही बहुत ज्यादा झटपटाहट थी। ऑनलाइन एप्लीकेशन डाला गया सुप्रीम कोर्ट में कि फिलहाल मतलब अभी रात में सुप्रीम कोर्ट खुलवा दिया जाए और यह सुनवाई की जाए, अरविंद Kejriwal की गिरफ्तारी पर रोक लगाई जाए। लेकिन उसके बाद खबर ऐसी आई कि अरविंद Kejriwal की जो लीगल टीम है, जो वकील हैं, वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे ही नहीं। और सुबह होते होते ये खबर आई तकरीबन 10 बजे कि ईडी जो अरविंद Kejriwal की तरफ से याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई थी जमानत देने के लिए या राहत देने के लिए, वो याचिका अरविंद Kejriwal की टीम ने वापस ले ली थी। उसके बाद ईडी ने अरविंद Kejriwal को पेश किया, तमाम तरीके की दलीलें दी गई, बताया गया ईडी की तरफ से कि कैसे विजय नायर ने गवाही दी है, समीर महेंद्रू ने गवाही दी है, के कविता के जो अकाउंटेंट थे उन्होंने गवाही दी है। उसके आधार पर ही पहले मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया गया, फिर संजय सिंह को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद अभी पिछले हफ्ते के कविता को भी गिरफ्तार किया गया। के कविता की भी तकरीबन सात दिन की जो है रिमांड ईडी के पास है और वो कल पूरी हो जाएगी। कल फिर दोबारा से के कविता के मामले में सुनवाई होगी। लेकिन आज इसी बीच हालांकि जो वरिष्ठ वकील हैं अभिषेक मनु सिंघवी, उन्होंने बहुत कोशिश की, कोर्ट में तमाम दलीलें दी कि जब ईडी के पास सारे तमाम सबूत मौजूद हैं और उन सबूतों के आधार पर ईडी ने कई लोगों को गिरफ्तार किया है, तो फिर अरविंद Kejriwal की गिरफ्तारी की क्या जरूरत थी। तो इस दलील पर ईडी ने कहा था कि हमें अरविंद Kejriwal को के कविता के सामने बैठाना है और सवाल जवाब करने हैं, अरविंद Kejriwal को मनीष सिसोदिया को बैठाना है, संजय सिंह को बैठाना है, उनके साथ क्रॉस क्वेश्चनिंग करनी है और जो कुछ भी निकल कर आएगा वो तो फिर जो है अब जल्दी पता लग जाएगा जिस तरीके से अरविंद Kejriwal की गिरफ्तारी हुई है और ईडी की रिमांड मिली है। यहां एक बात और गौर करने वाली है, जिस तरीके से मनीष सिसोदिया गिरफ्तार हुए, संजय सिंह गिरफ्तार हुए, उससे पहले सत्येंद्र जैन गिरफ्तार हैं या फिर अब के कविता गिरफ्तार हैं, उसके हिसाब से नहीं कहा जा सकता कि अब अरविंद Kejriwal बहुत जल्दी जेल से बाहर आने वाले हैं। वैसे ये जो Holi है अरविंद Kejriwal की, ये तो जेल में ही मनने वाली है, ईडी की कस्टडी में ही मनने वाली है और आने वाली जो दिवाली है या फिर उसके बाद जो Holi है वो कहां मनेगी, वो बड़ा सवाल होगा। लेकिन ये कहा जा रहा है कि अब अरविंद Kejriwal लंबे समय तक जो है अब जेल चले गए हैं, अब Delhi को कौन चलाएगा ये बड़ा सवाल है। इस पर भी हम ज्यादा चर्चा करेंगे, उस पर हम कल चर्चा करेंगे। बाकी ये जो पूरी खबर थी अरविंद Kejriwal को जिस तरीके से कस्टडी दे दी गई है छह दिन की ईडी को, उस पर आपकी क्या कुछ राय है वो हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। नमस्कार।